नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है इस चैनल के ऊपर। तो आज की भी जो हमारी वीडियो है, this is also very interesting video, free study in Finland. जो बच्चे फ्री में Finland में पढ़ना चाहते हैं वो भी जैन फेब इनटेक के लिए, तो this is very lucrative video for them. But इसको स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ कि हम लोगों के पास इतना दिमाग नहीं है। क्या नहीं है, हम लाखों रुपए विदाउट सोचे समझे फ़ॉरेन के नाम पर ऐसे लोगों को दे देते हैं जो अनएजुकेटेड हैं, जिनको कंसिक्वेंसेस के बारे में मालूम नहीं है कि वो आपसे अगर फ्रॉड करते हैं तो उसके क्या नुकसान है। एक जो लेमैन पर्सन है, जहाँ आप एक पढ़े लिखे पर्सन है, अगर कोई वेजिटेबल परचेज़ करने के लिए हम मार्केट में जाते हैं ना, आलू प्याज टमाटर, तो उसको हम प्रॉपरली चेक करते हैं। जहाँ फ्रूट परचेज़ करने के लिए जाते हैं, एप्पल ख़राब तो नहीं है, ये बनाना ख़राब तो नहीं है, जो कि एक सौ दो सौ रुपये वाली चीज़ है, सिर्फ हंड्रेड टू हंड्रेड रुपीज़ वाली एक आइटम है। बट जहाँ पर आपने लाखों रुपए लगाने होते हैं उसमें आप आपका लैक ऑफ नॉलेज जो है प्रॉपर नहीं आप यूटिलाइज़ करते हैं। उसमें क्या है कि आप जो कंसल्टेंट की सिलेक्शन है मोटिवेशंस में करते हैं और अच्छे कंसल्टेंट को टमाटर प्याज की जैसे सिलेक्शन करते हैं उससे भी ज़्यादा आपको प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे। अगर आप ऐसे प्रिकॉशंस लेंगे तो आप अपने लाखों रुपए बचा सकते हैं और एक अच्छी डेस्टिनेशन पे पहुंच सकते हैं। बट आप आलू प्याज वालों के साथ बार्गेनिंग है वो ज़रूर चेक करेंगे कि ये सड़ा हुआ है, ये फलाना है, लेकिन एजेंट्स को देखते ही, फ़ॉरेन के नाम को देखते ही आपके मुंह में पानी आना स्टार्ट हो जाता है। जो बड़ी-बड़ी गप्पे मारेगा, जो बड़ी-बड़ी गारंटियां देगा, उसको जाकर इमीडिएटली पैसा आप पकड़ा के आ जाएंगे और लाखों रुपए का अपना नुकसान करवा लेंगे। अभी आज की डेट में ए आई ए सब पड़ा हुआ है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है, गूगल के ऊपर सारी की सारी चीज़ की अवेलेबिलिटी है, सारी की सारी यूनिवर्सिटीज़ की इंफॉर्मेशन है, सारी की सारी एम्बेसीज की इंफॉर्मेशन गूगल के ऊपर है, सारी की सारी यूट्यूब के ऊपर लोगों की वीडियोस वॉच कर सकते हैं। उसके बाद डिसीज़न लें, क्योंकि ये आपकी पूरी लाइफ की सेविंग है, पूरी लाइफ की इन्वेस्टमेंट है फॉरेन कंट्री में जो आप जा रहे हैं पढ़ने के लिए है, चाहे किसी भी पर्पज़ के लिए जा रहे हैं। तो selection of consultant is very important. अभी हम अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं। जो बच्चे Finland में फ्री में स्टडी करना चाहते हैं, बट कौन से बच्चे जो ऑलरेडी, मैं कुछ वर्ड इसमें यूज़ करूंगा, जो ऑलरेडी Finland में हो या जिनके पास यूरोपियन यूनियन का किसी भी टाइप का वैलिड रेजिडेंसी परमिट, वीज़ा या वहाँ के सिटीजनशिप हो, या जिन लोगों के पास Schengen का वैलिड वीज़ा है, तो वो लोग इस प्रोग्राम में ट्राई कर सकते हैं। कौन सा है? Vocational training program है, जो कि एंटायर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको Finland में मिल सकता है। इसकी मेन रिक्वायरमेंट एक ही है कि आपको कैंपस के अंदर जाकर इसका Entrance exam देना पड़ेगा Finland में जाकर। तो अगर Finland में जाने के लिए वीज़ा चाहिए तो आपके पास वीज़ा होना चाहिए। Finland में जो ऑलरेडी हैं उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, जो यूरोप में ऑलरेडी हैं उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं, वो Finland में जाकर इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। बट जो आउटसाइड यूरोपियन यूनियन से हैं उनको वीज़ा की रिक्वायरमेंट रहेगी इस एग्ज़ाम को देने के लिए। तो वो वाले केसेस मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा, क्योंकि वीज़ा के चक्करों में और टाइम आपका भी वेस्ट होगा और आपकी मनी भी वेस्ट होगी, क्योंकि Finland embassy just for giving that exam आपको Tourist Visa ग्रांट नहीं करेगी। तो मैं मोस्टली उन बच्चों को welcome करता हूं जो यूरोपियन यूनियन के अंदर बैठे हुए हैं, जिनके पास वैलिड Schengen का वीज़ा हो, वैलिड रेजिडेंसी परमिट हो या वैलिड कोई भी चीज़ है उनके पास, तो वो इस चीज़ को इनकैश कर सकते हैं। हमारे बहुत सारे बच्चे विदेशों में पढ़ने के लिए जाते हैं, वो ऐसी कंट्रीज़ में चले जाते हैं जहाँ की फीसेस बहुत ज़्यादा है, जहाँ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ में फंस जाते हैं प्राइवेट में जहाँ पर वो अपनी फीसेस को आगे जनरेट नहीं कर पाते। तो जो बच्चों के लिए this is a good opportunity. Either आप लाटविया में हैं, आइदर आप जर्मनी की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के ट्रैप में हैं, आइदर आप स्वीडन में हैं, आइदर आप डेनमार्क में हैं, आइदर आप Finland में इनसाइड हैं पेड स्टडी में, आइदर आप किसी भी शेंगन कंट्री में हैं, वहाँ से Finland में फ्री में स्टडी करना चाहते हैं, तो इस जो प्रोग्राम को या इस एग्ज़ाम को ज़रूर दें ताकि आपको पता चले कि आपकी एबिलिटी क्या है। अगर आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तो आपको वहाँ पर थ्री इयर्स का डिप्लोमा वोकेशनल मिल सकता है और उनके पास वोकेशनल की बैचलर डिग्री भी है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सकती है। तो इसकी जो deadlines है वो एंड ऑफ October है, October स्टार्ट हो चुका है, एंड ऑफ October है, तो आपको October से पहले पहले अप्लाई करना पड़ेगा, एंड ऑफ October से पहले पहले। देयर इज़ नो एनी कोई आपकी कहे कि परसेंटेज पचास परसेंट भी है, इवन that आप अप्लाई कर सकते हैं। आपने I P T किया है या नहीं किया उसके बगैर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि वो जो वोकेशनल सेंटर है they will take their own English proficiency test, वो उन्होंने लेना है जो कैंपस के अंदर होगा। तो अभी आपके ऊपर है कि आपने इसको कैसे अवेल करना है। फ्री स्टडी मिलेगी, spouse आपकी साथ में जा सकती है, बच्चे आपके साथ में जा सकते हैं, spouse को फुल वर्किंग राइट है, बच्चों को वहाँ पर फ्री स्टडी है और आप भी वहाँ पर तीस घंटे काम कर सकते हैं। बट अभी क्वेश्चन आता है कि क्या काम की वहाँ पर सिचुएशंस क्या हैं on ground. On ground situations not in Finland. Finland का आप पासपोर्ट भी चेक कर लें गूगल के ऊपर, कितना स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट है, I think fourth number या फिफ्थ नंबर पे स्टैंड करता होगा वर्ल्ड के, और सबसे ज़्यादा सोशल सिक्योरिटीज़ प्रोवाइड करती हैं अपने नेशंस को जो Finland कंट्री है। बट अभी आते हैं क्वेश्चन क्या कि सर।
वहाँ पर जॉब, जॉब्स की पूरे वर्ल्ड के अंदर बड़ी प्रॉब्लम्स हैं। आप ये देखिए कि 140 करोड़ की पॉपुलेशन इंडिया, यहाँ पर हमें जॉब्स नहीं समटाइम्स मिलती हैं, मतलब नहीं मिल पा रही। अभी उन कंट्रीज़ में जाएंगे हमें लैंग्वेज नहीं आती, हमारे पास स्किल नहीं आती, हाउ यू कैन एक्सपेक्ट, चाहे वो Finland है, चाहे वो यूके है, या व्हाट्सएवर कंट्री है, इनको अपने माइंड में लेकर चलना है और कोशिश करें उन कंट्रीज़ में जाने की यहाँ पर आपको फ्री में स्टडी मिले और इकोनॉमिकल स्टडी मिले। अगर आपके अंदर डेस्परेशन है फॉरेन जाने का, वो कंट्रीज़ में जाने का आज की डेट में अवॉइड करें क्योंकि सिचुएशंस आर नॉट गुड। उसके पीछे रीजंस हैं, रीजंस यही है जो मैं आपके साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। और अभी जो मैंने एक रिसेंटली बिगेस्ट जो एग्जीबिशन मैंने एजुकेशन का अटेंड किया फ्रांस के अंदर, वहाँ पर इसी के ऊपर ही जो बड़े-बड़े डेलीगेट्स, जो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटी के रिप्रेजेंटेटिव आए थे, इसी के ऊपर ही डिस्कशन चलती रही। उसको अटेंड करने के बाद तो दिल ऐसा कर रहा था कि बाहर बच्चों को भेजे ही ना, मतलब उसको अटेंड करने के बाद। फिर भी देखिए इतना बड़ा एग्जीबिशन लगा था जहाँ पर सारी यूनिवर्सिटीज़ आई हुई थी, वो सारे वर्ल्ड के स्टूडेंट्स को इनवाइट करती हैं, एक्सचेंज प्रोग्राम्स है, एरासमस है, स्कॉलरशिप है, there is a number of options. But उसके अंदर यही डिस्कशन रही है कि जो एजेंट्स हैं, जो कंसल्टेंट हैं, they are not giving the proper counselling to the students as well as to the parents before sending them abroad for higher studies. तो उसके पीछे ये रीजंस रहते हैं क्योंकि गलत काउंसलिंग, गलत कंसेप्ट से बच्चों को फॉरेन कंट्रीज़ में भेजा जा रहा है हायर स्टडीज़ के लिए। तो अभी ऐसा है कि हमारे पास वो जो एग्जीबिशन हुआ था एजुकेशन का, बहुत सारी मैं वीडियोस लेकर आया हूँ, कुछ डाल भी दी हैं। तो अगर आपने भी वो वीडियोस वॉच करनी है तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। इसके अंदर एक मैंने छोटी सी क्लिप भी डाल दी है, उस क्लिप को भी आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने लोग वहाँ पर आए थे और कितनी यूनिवर्सिटीज़ थी। इवन Finland से रिलेटेड हमारी दो डेडिकेटेड प्ले लिस्टें हैं, study in Finland, success story of Finland, दोनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाए हैं। वहां जाकर Finland की फ्री ऑफ कॉस्ट सारी की सारी वीडियोस वॉच करें, तब जाकर अपने कंसल्टेंट की सिलेक्शन करें। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.